का काम किस ने किया प्रदान मत्री जी मेरी गुजनात के मिट्टी के सपूत दॉक्तर शामा पुषाज मुखर जी दिद्वान थे दिदे कानन जी उनके साथ वारता करते थे स्वामी दयानल सरस्वती उनसे वारता करते थे लोत मान्यत दिलक उनका मारदरसंद में संपर्ख ब मिर्मान किया था कि और मदला धिंगरा ने करनल बॉयवी का तो मारने काम उस इंडिया हाउस पर किया था हिंदुस्तान में क्रांटी कारियों के वह गुरू माने जाते थे उन्होंने 1930 में उनकी मृत्य हुई और मरते समय उन्होंने की इच्छा व्यक्त की थी कि मेरे अस्थी जो है उसको समाल के रखा जाए लेकिन देश जब आजाद हो तम मेरे अस्थी आजाद हिंदुस्तान में ले जाए ताकि मैं जो भारत आजाद भारत की सांथ लेना चाहता था जीते जी नहीं ले पाया लेकिन मेरे मरने के बाद मेरे अस्थी को आजाद हिंदुस्तान की हवा का रुख का पता चले इसलिए ये मेरे अस्थी समाल के रखे जाए देश आजाद होने के बाद उसे ले जाया जाए 1930 से वो अस्थी जीने वाके मशान में रखे गए थे, वहा की सरकार में रखे थे 1947 देश आजाद होने के बाद पंडित नहरू का पहला काम था कि कोई प्रतिनीती को भेज़ करके देश के लिए जीने मनने वाले डॉक्टर शामा पधाज मुखर जी के वो अस्थी को हिंदुस्तान ला देते नहीं किया 2003 तक नहीं किया भाई यो बेहनो 1930 में मुझ्य हुई 70 तर सल तक और आज हादी के 50 साल के बाद भी वो अस्थी इंतजार कर रहे थे कि हिंदुस्तान का कोई लाल आएगा ये मेरे अस्थी हिंदुस्तान ले जाएगा और आजाज भारत के हवा का मुझे अनुभो कर आएगा ये काम प्रदान मंत्री जी आपकी पार्टी ने नहीं किया इतिहास को दबोचने का प्रयास हुआ भाईयो मेरो ये मेरा सद भाज ये मेरा सद भाज ये दोह जार तीन में गया जिनेवा दॉप्टर शामा प्रदान मुखर जी भारत की आधादी के लड़ने वारे क्रांची कारियों के गुरू उनके अस्ति में खुद कंदे पर उठा करके ले आया और आज कच्छ के मानवी में उनके घाओं में इंडिया हाउस बना करके उनका समानग हमने खड़ा किया है इस यहां